Hello friends, welcome to Ashma special kitchen. Friends, आज मैं लेके आया हूँ बिल्कुल देसी स्टाइल में बनने वाला चिकन। यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही मज़े के बनती है और बहुत ही कम समय में बन के ये तैयार हो जाता है। जो भी खाएगा बस आपका तारीफ़ ही करेगा। आप इसे बार बार बना के खाना चाहेंगे। तो चलिए इसको बनाने का तरीका देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो चिकन लिया है। चिकन को पहले मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक, एक टीस्पून हल्दी। यहाँ पे मैं आधा नींबू निचोड़ दूँगी। नींबू निचोड़ने से दो फ़ायदे होते हैं। एक तो चिकन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार होता है और चिकन से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आता है। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसको आधा घंटे के लिए हम रेस्ट होने देते हैं। तो हम लेंगे कढ़ाई, इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो हम सारे चिकन के पीसेस को फ्राई करेंगे। फ्लेम हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है, नहीं तो चिकन अच्छे से फ्राई नहीं होंगे क्योंकि चिकन पानी रिलीज़ करते हैं, इसलिए हमें चिकन को कभी भी हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना चाहिए। चिकन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इससे ज़्यादा हमें इसको फ्राई नहीं करना है। अब हमें इसको प्लेट में निकाल लेंगे। मैंने इसे दो बैच में फ्राई किया है। यहाँ पे मैं कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगी। जीरा, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, इलायची, स्टार फूल,
चार साबुत लाल मिर्च।
तेज़पात के पत्ते, सभी मसालों को हमें तेल में थोड़ी देर के लिए भून लेना है। जब इसमें से खुशबू आने लगे तब इसमें हम कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। ये तीन मीडियम साइज़ के प्याज हैं, मैंने इसको बारीक काट लिया था। अब इसको हम ढक के पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। प्याज को भूनने में थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लगता है। इसी के साथ मैंने अदरक और लहसुन को कूट के ऐड किया है एक चम्मच। इसको मिक्स करेंगे और प्याज के साथ अच्छे से इसको भून लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन होने तक भूनना है। प्याज अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं। अब इस स्टेज पे मैं इसमें एक बड़े साइज़ के टमाटर ऐड करूँगी। आप इसके, इसको पीस के भी डाल सकते हैं टमाटर को। यहाँ पे मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। जब भी आप टमाटर डाला है तो उसके साथ ही नमक डालें, इससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। एक टीस्पून तीखी वाली लाल मिर्च, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टेबल स्पून जीरा और काली मिर्च का पाउडर। सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। बिल्कुल सिंपल मसालों से मैं इसको बनाऊंगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। यहाँ पर मैंने कलर के लिए कश्मीरी मिर्च यूज़ किया है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले अच्छे से भून जाएं और ये जले नहीं। खूब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने एक लहसुन के गांठ और एक इंच अदरक को मैंने पेस्ट बना लिया था, उसको ऐड कर देंगे और मसालों के साथ ये भी अच्छे से भून जाएंगे। इसको ढक के हमें पाँच मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में हम इसको चलाते भी रहेंगे। टमाटर को ऐसे हमें चम्मच से मैश कर देना है ताकि मसालों में अच्छे से ये भी मिल जाए। मसाले भून चुके हैं। अब हमने जो चिकन को फ्राई करके रखा था उसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको ढक के पाँच से सात मिनट के लिए मसालों के साथ भून लेना है और बीच बीच में इसको हम चलाते भी रहेंगे। चिकन अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। हमें इसको चावल के साथ खाना है, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। इसको मैं दो से तीन मिनट के लिए और पका लूँगी ढक के। चिकन अच्छे से पक चुका है। अब इसमें मैं गरम मसाला ऐड करूँगी एक टीस्पून। इसी के साथ मैंने कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड किया है। हरा धनिया डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और चिकन हमारा बिल्कुल बन के रेडी है। और अब देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आया है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा लजीज है। आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका भी चिकन बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। बिल्कुल सिंपल और बिल्कुल देसी स्टाइल में मैंने बनाया है। आप इसे चावल रोटी के साथ खाएं, बहुत ही अच्छी लगती है ये खाने में। जो भी खाएगा बस आपका तारीफ़ करेगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video.